मैंने देखा है लोग कपाल भाती करते हैं और फिर उनको डिस्क की प्रॉब्लम हो जाती है।
जी।
वो पेट को इतना हिला दे, हिला लेते हैं क्योंकि पेट को हिलाने का कोई औचित्य नहीं है।
अच्छा। अच्छा। जी जी।
कपाल इज़ दिस पोर्शन, कपाल हम माथे को कहते हैं, ये पैलेट आपका हार्ट। इस बार का दसवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है और मैं बड़ा ही सौभाग्यशाली हूँ।
जी। जी।
अपने 20 साल के करियर में मुझे ये दसवां साल लगातार आप, आपके आप, मेरे अपने डिस्ट्रिक्ट डोडा में इस बार काम करने का मौका मिल रहा है।
जी। जी।
और 21 जून को हम डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स स्टेडियम डोडा में मिलने के लिए आ, जा रहे हैं।
जी। जी।
हम तो हमेशा आते हैं, तैयारी से आते हैं। आज भी आप जब इंटरव्यू के लिए आपने कहा तो हमने अपना सारा साजो सामान, लोग खास करके बच्चे जो हैं वो ड्रग्स की ओर प्रेरित हो रहे हैं।
जी।
उसके मैंने बहुत सारे सेशंस भी किए हैं, क्लासेस भी की है, आ, लोगों को, बच्चों को ये समझाया भी है।
जी। जी।
लेकिन जब तक एक आप घर में अच्छा बीज नहीं डालेंगे तो अच्छा पौधा नहीं होगा।
जी। जी बिल्कुल।
और योग से वो संस्कार पैदा होते हैं। योग के मैं आपको इन ब्रीफ बोलता हूँ, एक्सरसाइजेस जिन्हें हम योग आसन के नाम से जानते हैं, फिर प्राणायाम।
जी। नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका the straight line में और मैं हूं मोहित कोतवाल। इस समय मैं भद्रवाह में मौजूद हूं और आपको भद्रवाह की एक ऐसी शख्सियत से मिलवाने वाला हूं जिन्होंने योग साधना में अपना परचम जो है वो हमारे हिंदुस्तान में ही नहीं बल्कि नेशनल में ही नहीं इंटरनेशनल लेवल तक जो है इन्होंने जो है अपना अपने योग साधना जो है वो की हुई है। इनसे जानते हैं, मैं भद्रवाह में रह के और ये भद्रवाह के ही निवासी हैं, भद्रवाह में रह के मुझे इनके बारे में अभी पिछले साल ही जो है मालूम पड़ा था जब यहाँ पे इंटरनेशनल योगा जो डे था उस पे जो है हमारे जो डीसी डोडा थे विशेष पाल महाजन जी, उन्होंने इनको योग भद्रवाह के वासियों को योग सिखाने के लिए इनको बुलाया गया था। तब से इनको जानता था, लेकिन आज फिर से जो है इंटरनेशनल योगा डे है वो आने वाला है, तो इनसे जो है वो जानते हैं। पहले तो इनकी जो है लाइफ के बारे में जानते हैं कि किस प्रकार से इस योग साधना की तरफ जो है ये चले गए। पहले उसके बाद स्वागत है आपका हमारे चैनल में।
नमस्कार मोहित जी।
सर पहले तो आप हमें सर नहीं गुरुदेवी कहूँगा आपको, आप पहले हमें बताएं कि ये जो साधना है, ये जो योग है, इस तरफ आप कैसे मतलब कि भद्रवाह जैसी एक जगह से आप आपके इंटरनेशनल लेवल तक जो है आपने योग जो है ये साधना की हो, तो आप बताएं कि क्या आपकी जर्नी कैसी रही?
शॉर्ट में कहूँगा, बढ़लाई मैं भी हूँ, वैसे तो वेलकम करना चाहता।
जी। जी जी।
जैसे आपने कहा वो बढ़लाई आई।
मेरो नाम योगी अनिल ठाकुर है, लौंडरे असराने बालन और मेरे फादर एक शॉपकीपर हैं।
जी। जी।
पता न लगो ज़िंदगी में चलते चलते आ, अब मैं फिर से हिंदी में आता हूँ इसीलिए क्योंकि सब दर्शक आप देखेंगे तो इसीलिए मुझे थोड़ा सा एक हिंट देना था।
हिंदी। जी।
सो, मुझे मालूम ही नहीं पड़ा कि ज़िंदगी का ये सफ़र मोहित जी मैंने कहाँ से कहाँ ले लिया।
जी।
आ, स्कूलिंग मेरी यहीं से हुई, उसके बाद मैं जम्मू चला गया, वहाँ पे मेरी ग्रेजुएशन हुई जीजीएम साइंस कॉलेज से, 2003 की बात है।
जी।
फिर एक दो साल के लिए हम दिल्ली चले गए, कुछ फ्रेंड्स लोग थे तो वो ड्रॉप आउट्स भी रहे। ड्रॉप आउट तो नहीं कहेंगे, हमने ड्रॉप किया खुद से, ड्रॉप आउट एक अलग विषय होता है।
जी।
फिर उसके बाद ऐसा लगा मुझे कि चलो कुछ नया कोर्स करते हैं और जम्मू यूनिवर्सिटी में उन दिनों पीजी डिप्लोमा योगा थेरेपी थी। हाँ, आप चाहिए पीजी डिप्लोमा योगा थेरेपी करके एक कोर्स चला करता था।
जी।
तो क्योंकि थोड़ा सा मेरी हेल्थ के थोड़े इश्यूज थे, हेल्थ के थोड़े से इश्यूज थे, वो मेंटेन मेरी नहीं रहती थी, तो मुझे लगा कि एक कोर्स का कोर्स हो जाएगा और हेल्थ की हेल्थ मेंटेन रहेगी।
जी। जी।
तो 2005 में मैंने वो कोर्स में एडमिशन ली और 2006 में वो कंप्लीट हो गया। उसी दौरान मुझे एक जीबीएस करके एक सिंड्रोम रहता है, उसका भी एक अटैक हुआ, तो वो वो फिर किसी और दिन आपसे ज़रूर शेयर करेंगे।
जी। अच्छा। जी, जी, जी।
तो वहाँ से मेरी लाइफ सारी चेंज हो गई, क्योंकि योग के ही बल से। बहुत कम लोग जानते हैं, जैसे कि बाबा रामदेव जी भी, उनको भी कुछ इसी तरह का एक पैरालिटिक अटैक हुआ था।
जी, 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 बिल्कुल।
और फिर जब योग 2006 में उन्होंने अपना जब फाउंडेशन स्टार्ट की, उसमें भी मुझे एक मौका आ, वो दे रहे थे।
जी।
तो उन दिनों की बात है वो, क्योंकि मैं नया नया था इस फील्ड में, उन्हें लगा एक नया नया बालक है योग के विषय में, तो मैंने रुचि नहीं दिखाई क्योंकि मेरे होते हैं एस्पिरेशंस होते हैं, मुझे लगा मुझे जीवन में अपने ही तरीके से कुछ काम करने हैं, तो इसीलिए मैं किसी संस्था से आज तक नहीं जुड़ा और अपने ही पथ पे चलता रहा।
अच्छा। जी। जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी। जी। जी।
फिर फिर मैंने तीन एक साल जो है योग के ही विषय को लेकर के केंद्रीय विद्यालयों में पढ़ाया, जिसमें कि एक साल मैंने भद्रवाह में पढ़ाया, दो साल मैंने जम्मू में पढ़ाए।
जी, जी, जी। अच्छा। जी।
फिर वहाँ पे मुझे मेरी एक प्रिंसिपल वहाँ पे थी उसी स्कूल की, विद्यालय की, उन्होंने कहा कि आप ब्रिलियंट लगते हैं पढ़ने में।
जी।
मैंने कहा ब्रिलियंट तो नहीं लेकिन ठीक है।
जी।
उन्होंने कहा आप अपने मास्टर्स इसमें क्यों नहीं कर लेते। उन्होंने खुद मुझे प्रेरित किया कि आप मास्टर्स करने के लिए जाएं, और फिर मुझे सूझा क्यों ना मैं ऋषिकेश चला जाऊं, और फिर वो कनेक्शन बनते गए, फिर मुझे वहाँ पर मेरे स्पिरिचुअल मास्टर्स मिले।
अच्छा। जी। जी। और मैंने सुना है कि आप वहाँ पे सन्यासियों के साथ भी रहे।
हाँ जी हाँ, तो वो जो आठ साल का जो पीरियड था वो बहुत ही अद्भुत पीरियड रहा, जिसमें हाँ दो 2008 से लेकर के करीब करीब 2016-17 तक, क्योंकि 17 में मैंने फिर यहाँ पे केवी स्कूल में पढ़ाना स्टार्ट किया।
जी। जी। 2008 से और 2008 से जी। अच्छा।
और वो एक अद्भुत स्टोरी थी जिसमें मेरी कई बार जटाएं बनी, कई बार कटी, और 2012 में मेरी शादी भी हो गई, जिसके मैं पक्ष में नहीं था, ऐसा इंटेंशनली नहीं था, लेकिन वहाँ मेरे स्पिरिचुअल मास्टर ने मेरी एक दिन जटाएं काट दी।
जी। जी। अच्छा।
वो कभी ऐसा करते नहीं थे।
जी।
फिर जब मैं घर आया तो मैं यहाँ दो महीने के अंदर शादी होके वापस गया।
अच्छा।
तो ऐसी ऐसी मतलब बड़े ही अचंभे से होने लगे मेरी लाइफ में।
जी, जी।
लेकिन ये एक फील्ड ऐसा रहा कि स्टार्ट में तो मुझे समझ नहीं आया, जैसे आपने कहा, आपका फिर से उसी क्वेश्चन पे आता हूँ, नहीं मालूम पड़ा, लेकिन अब मुझे लगने लगा है कि मैं इसी फील्ड को जब मैं देखता हूँ, दिवा की तरफ देखता हूँ, तेजस की तरफ देखता हूँ, अपने मेरे लोग लोगों की तरफ देखता हूँ, तो मुझे लगता है मैं बना ही इसीलिए हूँ।
जी। जी।
अब
तो भगवान ने स्पेशल हर किसी को कुछ ना कुछ जो है वो शक्ति दी होती है और अलग-अलग कार्य जो है वो सौंपे होते हैं।
हम्म, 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 हम्म,
बस बात ये होती है कि हमने उसको जो है वो पहचानना है। तो उसको जब हम पहचान लेते हैं तो फिर वो आगे का जो है सफ़र हमारा शुरू होता है। तो आपने वो पहचान लिया कि भगवान जी ने आपको किस लिए जो है इस धरती पे भेजा है।
हम्म,
योग की शक्ति है, हमारा यूथ अभी जो है वो आप देख रहे हैं ड्रग्स ले रहे हैं, स्मोक करते हैं और भी बहुत सारी जो है नशे में यूथ इस समय जो है वो चला गया। क्या योग की शक्ति के साथ उन सब वहां से यूथ हमारा निकल सकता है? योग में इतनी शक्ति है? आप, मैं तो जानता हूं कि योग से कुछ भी आदमी कर सकता है, लेकिन हमारे यूथ को, क्योंकि आप जब कहेंगे तो यूथ को और उनके उनके जो पेरेंट्स हैं, उनके माता पिता हैं, शायद वो ये सुन के अपने बच्चों को योग की तरफ जो है वो ले जाएं।
हम्म, हम्म। ये बहुत ही प्यारा सा आपने क्वेश्चन किया है और बहुत लोग ये भी नहीं जानते, मुझे लगता है आपके जो आप खास करके आपको लेकर के, आप भी इसी लाइन के हैं।
जी।
देखिए मोहित जी, योग जो है ये हमारी परंपरा का एक हिस्सा रहा है।
जी।
हमारे जो गुरुकुलम रहा करते थे, उसमें हर कोई सेक्शन के, उसमें कोई भेदभाव नहीं रहता था।
जी।
तो ये तो प्राचीन युग की बात थी, लेकिन आज की डेट में भी उतनी ही रेलेवेंस है योग की। जैसे आप आजकल के जो न्यूज़, ये नुआंसेस है जिसे हम कहते हैं सोसाइटी में, आ, लोग खास करके बच्चे जो हैं वो ड्रग्स की ओर प्रेरित हो रहे हैं।
जी। जी।
उसके मैंने बहुत सारे सेशंस भी किए हैं, क्लासेस भी की है, आ, लोगों को, बच्चों को ये समझाया भी है।
जी। जी।
लेकिन जब तक एक आप घर में अच्छा बीज नहीं डालेंगे तो अच्छा पौधा नहीं होगा।
जी। जी, बिल्कुल।
और योग से वो संस्कार पैदा होते हैं। योग के मैं आपको इन ब्रीफ बोलता हूँ।
एक्सरसाइजेस जिन्हें हम योग आसन के नाम से जानते हैं, फिर प्राणायाम जिसे हम कहते हैं, मैं अपनी भाषा में उसे कहता हूँ ब्रीदिंग अलाइनमेंट, ब्रेथ को कैसे अलाइन किया जाता है, और फिर उसके बाद आता है आपकी स्टेबिलिटी जो कि अध्यात्म की बात आती है।
जी। ठीक। जी।
तो ऐसा किसी और विषय में नहीं है। मैं देख रहा था आपने एक स्टोरी जिम से भी की थी, आप तरह तरह के फील्ड से करते हैं, लेकिन मैं आप ज़रा खुद से अगर देखेंगे कि किसी समग्र रूप से एक ही फील्ड का अगर कोई ऐसा है, एक अगर करिकुलम जिसमें ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं टच होती है, वो योग है।
जी। जी।
लेकिन योग खाली सुनने सुनाने की बात नहीं है, ये सिर्फ करने की बात है।
जी, जी। करने की बात है।
बाबा रामदेव जी ने जब नौली का एक्ट, नौली क्रिया आप यहाँ पे देख रहे होंगे, मैं बार बार, और ये मेरा उनसे कंपेयर करने का मतलब नहीं रहता है, लेकिन लोगों को ये जब सिक्स पैक मसल्स की तरफ वो उस तरफ ध्यान देते हैं उस तरफ, तो मैं कहता हूँ कि ये सिक्स पैक मसल्स आपको बाहर से अंदर नहीं लाने हैं, अंदर से बाहर निकालने हैं।
जी, जी। जी। जी।
और ये इसके अंदर भी बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे शरीर हैं हमारे, पंच शरीर जिसे हम कहते हैं।
जी।
तो वो धीरे धीरे वो पावर्स आने लगती है और इंसान, ये कोई ऐसे ये साइंटिफिक है, बच्चों को जैसा जितना आप प्रेरित करेंगे, जितना आप उनको फिजिकल एक्सरसाइजेज करवाएंगे, योगासन करवाएंगे, जो एक रिदमिक है आपके ऑक्सीजन के साथ आ, होता है योग में, और उनका ब्रेन उतना ही खुल जाता है, उनके इमोशंस बाहर निकलने लगते हैं, उनको वो नशा जो वो जिसके लिए वो करते हैं, वो रिलैक्सेशन के लिए, जब वो योग में आने लगते हैं, ध्यान जैसी क्रियाएं करने लगते हैं, इस उम्र से जब वो करेंगे, प्रेरित होंगे, तो कंपैरेटिवली वो उस नशे के बारे में सोचेंगे भी नहीं।
जी। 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 आचार्य जी, आप हमें बताएं कि एक दो योग यानी कि मुद्रा योग की हमें बताएं जिससे जो बच्चे हैं, जो छोटे बच्चे हैं, जो अभी उस तरफ नहीं पढ़े हैं, जो वो योग उनके माता पिता अगर इस वीडियो को देखें, वो अपने बच्चों को ये योग कराएं कि आने वाले समय में जो बच्चे हैं, एक, एक तीन योग कोई ऐसा या दो योग जो कि नॉर्मली वो घर पे अपने घर के काम काज पढ़ाई के साथ साथ में वो भी जो है योग जो है वो करें।
हाँ। हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म, बिल्कुल।
अगर वो आप बता दें हमारे व्यूअर्स को तो बहुत बहुत आपकी
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। योग में तो वैसे आ, अनेकों अनेकों प्र, प्रकार की क्रियाएं हैं, मुद्रा है, आसन है, लेकिन हाँ हाँ हम्म, बिल्कुल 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 बिल्कुल
जी। लेकिन अभी अभी जो दुविधा है वो यही है, नशे नशे की जो दुविधा है, ड्रग्स जो बच्चे ले रहे हैं वो ज्यादा अभी दुविधा है, क्योंकि उधर से बच्चे निकलेंगे तभी वो योग करेंगे, तभी वो भक्ति मार्ग पे चलेंगे, तभी वो जो है स्टडीज अपनी करेंगे, माता पिता की सेवा कर पाएंगे, हर चीज जो है, लेकिन वो उसी तरफ ज्यादा अट्रैक्ट जो है वो हो चुके हैं।
हम्म, बिल्कुल।
तो उससे निकलने के लिए या अभी से योग ऐसा किया जाए कि उस तरफ आपका ध्यान ही केंद्रित ना हो, तो वैसा वैसा कोई एक दो मुद्रा अगर आप हमें दिखा।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल ज़रूर, क्योंकि ये अ, मौका रहता है।
जी। जी।
मैं प्रेरित करूँ करना चाहूँगा इन बातों से कि सबसे पहले जब भी ये पेरेंट्स की ड्यूटी बन जाती है, वो अगर वो खुद से करेंगे तो तब जाके बच्चे भी फॉलो करते हैं।
जी। जी। जी।
इसीलिए आप देखते होंगे एक अगर मेरे कहीं वीडियोस देखे हों या मेरे बारे में कभी सुना हो, मैं हमेशा अपनी बेटी को साथ में लेके चलता हूँ। लोग मुझसे ये ना कहें कि घर से तो है ना आपको ऐसे हैं और फिर बाहर आके हमें सिखा रहे हैं।
जी जी जी। हाँ बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
इसीलिए मैंने आज तक किसी बच्चे को शायद अपने 20 साल के करियर में छोटा सा, वैसे आप लोग अंदाज़ा नहीं कर पाएंगे, मेरा उन्नीस सौ अस्सी का बर्थ है और <laughs> और हाँ, फोर्टी फोर्थ में रनिंग हूँ मैं।
जी जी, वो वो मैंने वो सुना किसी से कि फोर्टी फोर्टी फोर फोर्टी फोर और और लगता नहीं है कि आप, आप तो मेरे से भी छोटे लगते हैं।
हाँ हाँ। <laughs> तो लेकिन जहाँ तक रही बच्चों की बात, सुबह उठ के पानी ज़रूर पिए, गट साफ हो जाएगी आपकी।
जी। जी।
उसके बाद सूर्य नमस्कार एक हमारा एक ऐसा कंपैक्ट एक हमारे एंडोक्राइन सिस्टम को रेगुलेट करने का एक ब्यूटीफुल तरीका है। जब आप सीखेंगे तो आप जान पाएंगे कि एक एक पॉस्चर उसमें जो सात तरह के आसन है, लेकिन रिपीट होके वो बारह तरह के हो जाते हैं, वो ज़रूर करें।
जी। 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 जी।
साथ साथ में प्राणायाम में अनुलोम विलोम ज़रूर करें।
जी।
दिवा अनुलोम विलोम ज़रा दिखाइएगा। अनुलोम विलोम क्या है कि आपने एक मुद्रा बनानी है हाथ की इस तरह से, जैसे आप स्विच कर सके अपने दाईं और बाईं नासिका को।
जी। ठीक।
ये एक मुद्रा है, तरह तरह की, जैसे आपने कहा ना मुद्रा है, तो मुद्रा एक स्पेसिफिक एक पोजीशन होती है।
जी। जी। जी।
तो लेफ्ट साइड से आपने सुना होगा बाईं से श्वास ले और राइट से छोड़े। होता क्या कि हमारे ब्रेन के दो भाग हैं मोहित जी, आप जानते ही हैं, हम सब लोग जानते हैं।
जी।
और वो दोनों भाग जब हमारी जो नसों का जो सिस्टम है यहाँ गर्दन से कैसा हो जाता है कि ये आगे आगे पीछे ये क्रिस क्रॉस हो जाता है, यानी कि लेफ्ट वाला जो हमारी नासिका है वो राइट से कनेक्ट हो जाएगी और राइट वाली जो है वो लेफ्ट से।
जी। अच्छा।
तो साइंटिफिकली हम इसको सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक ऐसा कहा कहते हैं।
जी।
तो जब हम मान लीजिए लेफ्ट जो हमारी नासिका है वो कूलनेस को रिप्रेजेंट करती है, सिंबॉलिक है, राइट जो है वो उष्णता को, गर्मी को, यानी कि सूरज को।
जी जी। अच्छा।
तो जब इन दोनों का सूरज और इसका जो सर्दी और गर्मी का ये जो बैलेंस स्थापित रहेगा तो ऑटोमेटिकली वो जो थॉट्स हैं बच्चों के या किसी के भी जो इस ऐसी क्रिया को करते हैं वो बिल्कुल बैलेंस हो जाएंगे, समतल हो जाएंगे, बैठ जाएंगे, सेटल डाउन हो जाएंगे।
जी। जी।
तो ज़रूर करें, कम से कम पाँच से सात मिनट अनुलोम विलोम ज़रूर करें।
जी।
इस वीडियो में हम सिर्फ आपको इंडिकेशन देंगे, लेकिन हम फिर से एक एक नया सेशन करेंगे, एक आसनों का ही करेंगे।
जी जी जी। फिर से एक वीडियो ज़रूर, बिल्कुल अवश्य।
मैं चाहूँगा हम कभी लाइव चले जाएं आपके साथ मॉर्निंग में, अगर आपके पास जब कभी समय होगा।
जी। जी जी बिल्कुल। जी।
और बच्चों के लिए एक आसन है, उसे हम कहते हैं भुजंग आसन।
अच्छा।
बड़ा ही ब्यूटीफुल आसन है और मैं आपके साथ कुछ शेयर भी करूंगा अगर उसके बाद आप इन लोगों के साथ एक अपना जो हमने बनाया हुआ है, है ना, उसके माध्यम से भी आप एक वीडियो भी शेयर कर सकते हैं।
जी जी ज़रूर। जी।
और जैसे दिवा अभी दिखाएगी हमें यहाँ पे भुजंगासन, थोड़ा सा दिवा, हाँ इस तरफ से, हाँ ये आप हैरान हो जाएंगे कि बच्चे किस तरह से मुड़ सकते हैं। हाँ ये बच्चों को जब इस तरह का आप देखेंगे, ये आपका थायराइड ग्लैंड, ये नीचे एड्रेनालिन ग्लैंड, यहाँ पे रहता है थाइमस, पीछे रहता है पिट्यूटरी, यानी कि साइंटिफिक है ये।
जी।
ऐसा नहीं है कि मेरी तरह जटाए रख ली और आप लोगों को बाबा बनना है। मैं हमेशा अंग्रेजी में एक, हाँ धीरे से वापस, अंग्रेजी में एक कहावत है, हाँ, ये बच्चों को, ये बच्चों से, ये बच्चों के लिए है, क्योंकि अभी इवन, अ, मुझे भी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि जैसे जैसे हो जाते हैं सर पे पाँव लगाने, लेकिन ये एडवांस है।
ये आसन करना है आपको। जी। अच्छा, अच्छा। हाँ, हाँ, वो जी। जी।
मैंने देखा है लोग कपाल भाती करते हैं और फिर उनको डिस्क की प्रॉब्लम हो जाती है।
जी।
वो पेट को इतना हिला दे, हिला लेते हैं क्योंकि पेट को हिलाने का कोई औचित्य नहीं है।
अच्छा। अच्छा। जी, जी।
कपाल इज दिस पोर्शन, कपाल हम माथे को कहते हैं, ये पैलेट आपका हार्ड पैलेट, और भाती मतलब इसको क्लीन करना, चमकाना। आपने देखा होगा ना साधु संतों को, सन्यासियों को, ऋषियों को, उनका माथा हमेशा चमकता रहता है।
जी। जी, बिल्कुल।
और आपसे थोड़ा सा मैं शेयर कर लूँ, पिछले करीब 20 सालों से मैंने साबुन तक नहीं लगाया अपने शरीर में, और आप चाहें तो टेस्ट मेरा करवा सकते हैं।
अच्छा। जी।
तो ऐसा नहीं है कि मेरा माथा बहुत ज़्यादा चमक रहा है या कुछ ऐसा है, लेकिन हाँ अंदर से कुछ ऐसा इंसान फील करने लगता है जब आप नेचर के साथ हो जाते हैं। लेकिन फिर से मैं आपके पुराने क्वेश्चन पे आता हूँ कि आप सीखिए, आप मेरे पास आइए, प्रॉपर उसका, मेरे पास है किसी के पास भी, क्योंकि मैं यहाँ पे हूँ, अवेलेबल हूँ, तो आप ज़रूर कांटेक्ट कीजिए, तो मैं ज़रूर आपकी मदद करूँगा।
जी। जी। जी, जी। जी।
लेकिन हाँ, योग को प्रॉपर स्टार्ट से एंड तक करना होगा, तब जाके वो टिप्स, अ, काम में आएंगे।
जी, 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 जी।
राइट, राइट।
तो उसके बाद फिर दो हज़ार, अ, अ, सोलह से किस शादी कब करी फिर आपने?
12 में शादी हो गई और 12 में शादी होने के बाद फिर हम वापस ऋषिकेश चले गए, आते जाते रहे।
अच्छा। अच्छा, अच्छा।
15 में दिवा हो गई और 15 के बाद फिर 20 में तेजस हो गए।
अच्छा। जी, जी।
तो ये सब भगवान,
अभी, अभी बच्चे भी आपके, आपके साथ योग की जो है वो साधना वो कर रहे हैं।
हाँ,
मैं देख रहा हूँ कि, अ, दीवा आपके साथ में चलते हैं, अ, तेजस अभी, अ, छोटे हैं तो समय के साथ ये भी जो है मुझे लगता है कि योग में काफ़ी अच्छे हो जाएंगे।
हम्म, हाँ, हाँ, हम्म,
योग के साथ, अम, यानी कि, अ, ऐसी कुछ और पावर्स आती हैं आदमी के अंदर कि, क्योंकि योग ही मुझे लगता है कि सबसे, अ, जैसे कि भक्ति योग, अलग-अलग योग होते हैं, तो यही सबसे, अ, यही योग है कि, अ, शुरुआती जो हम करते हैं, तो इससे कुछ और भी पावर्स मिलती हैं आदमी को, जैसे कि सोचने की, सम-, समझने की शक्ति ज़्यादा हो जाना या और कुछ ऐसा, या, या मेरे बारे में कुछ आपको पहले ही पता चल जाना, या किसी को देख के ही उसका वो थोड़ा बहुत पता चल जाता है कि इसकी वाइब्स कैसी हैं, ऐसा।
हम्म, हम्म, हाँ, हम्म, ऐसा, हाँ, देखिए मैं सही, मैं, मैंने कभी झूठ बोलना नहीं सीखा, खास करके जब से मैं योग में आया हूँ।
जी। जी।
एक बात मैं ज़रूर कहूँगा, आप कुछ भी करते हो, if you want to become a good doctor और एन इंजीनियर,
जी।
You can become a better doctor by doing yoga also. मैं ये कहता हूँ लोगों को कि आप योग को अडॉप्ट कीजिए, इसकी हैबिट बनाइए।
जी।
वो जो पावर्स है आपकी, हमें किसी को आ, मैं अपनी एग्जांपल बताता हूँ। मेरे जो स्पिरिचुअल मास्टर हैं, एक बार एक वो बच्चा लेके आई एक पंजाब से एक औरत, और उन्होंने कहा बाबा जी इनको आशीर्वाद दीजिए।
जी।
तो उन्होंने कहा किस तरह का आशीर्वाद चाहती हो बेटी? तो उन्होंने कहा बाबा जी एक अच्छा डॉक्टर बन जाए।
हम्म।
उन्होंने बाबा जी हंसने लग गए। उन्होंने कहा, और मैं तो उन दिनों नया नया था, दो तीन साल हो गए।
जी।
मैंने कहा ये क्या हो गया, मैं भी हंस पड़ा, आकस्मिक हंसने लगा मैं।
हम्म हम्म।
उन्होंने कहा बेटा या तो तुम पागल हो या तो मेरी बुद्धि अभी काम नहीं कर रही।
हम्म। हम्म।
अरे तुम्हें बनाना ही है इनको एक अच्छा डॉक्टर, तो डॉक्टर के पास ले जाओ, और अगर तुम्हें इनको एक बाबा बनाना है तो मेरे पास ले आओ।
हाँ, उन उनसे आशीर्वाद ले लो। हाँ।
तो जैसे ही बाबा जी ने कहा वो बात, उस औरत ने बच्चा उठा ली।
जी। आ, अच्छा।
उन्हें लगा कि कहीं मेरा बच्चा भी बाबा ने। अब देखिए लोगों के मन में ये भ्रांतियां देखिए, मेरे साथ ये एक्सपेक्ट करेंगे कि मैं कोई ऐसा आशीर्वाद दे दूंगा, ये हो जाए, लेकिन वो वो पावर्स उसमें आ जाए ऐसा नहीं चाहेंगे।
बाबा। जी। हाँ हाँ हाँ। लेकिन अपने बच्चे को वो नहीं कर। जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और आप यकीन नहीं मानेंगे मोहित जी, आ, शायद आप मान भी ले तो आपकी जनता नहीं मानेगी।
जी।
भगवान कृष्ण जब अवतरित हुए या राम जी अवतरित हुए, वो सेम इसी प्रोसेस से गए हैं, योग के द्वारा, अपने गुरुकुलम के द्वारा, तब जाके वो, हम अनभिज्ञ तो है नहीं, हम सब लोग जानते हैं।
जी। बिल्कुल बिल्कुल। जी।
हाँ ये बात अलग है कि उतनी इंटरेक्शंस नहीं होती है, लेकिन मैं कहता हूँ जिस तरह के आपने पावर्स, लोग इस भ्रांति में ना रहे, आप में भी उतनी ही पावर्स है, मैं फील करता हूँ।
जी। जी। जी।
ये योग एक माध्यम है आपको आपकी पावर्स जगाने का।
जी जी जी।
ये किसी तरह के ऐसा इसमें ना रहे, वरना अगर आप कहें मैं भी कुछ ऐसे सरसों के दाने पढ़ के किसी को, आ, मेरे मास्टर ने ऐसे मुझे कहा नहीं है, लेकिन मैंने देखा ये चीज़ फील की है कि मैं जब उसको देता हूँ किसी को, मैंने एक दो बार ऐसा करके देखा तो अगले को आराम मिला, लेकिन उसमें किसी तरह की कोई पावर नहीं थी, वो सब पॉजिटिविटी रहती है, सेल्फलेसनेस रहती है।
हम्म। हम्म। जी जी। बिल्कुल बिल्कुल। जी जी जी।
आप भली भली भांति इसको जानते हैं, क्योंकि मैं भी आपको गहराई से जानता हूँ।
जी।
ये इस तरह की भ्रांति में मत रहे। कुंडलिनी शक्तियाँ, ये शक्तियाँ, वो शक्ति, वो तब होने हो, लगता है जब एक आप प्रॉपर मास्टर के कांटेक्ट में, फिर आपका उद्देश्य ही वही रहता है।
जी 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 जी।
जैसे एक डॉक्टर एक एमडी करता है, फिर उसके बाद और तरह तरह की डिग्री प्राप्त करता है, स्पेशलाइजेशन, इसमें भी वैसा ही होना पड़ता है, तब हो सकता है।
जी।
लेकिन मैं अभी उन रास्तों पर नहीं हूँ, मैं एक सिंपल सा एक रास्ता फॉलो कर रहा हूँ।
अच्छा। ठीक ठीक ठीक।
<laughs> हाँ जी।
अच्छा, अभी इंटरनेशनल योगा डे आने वाला है, तो उसके लिए आप क्या हमारी जनता को कहना चाहते हैं?
हाँ हाँ। इस बार का दसवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है और मैं बड़ा ही सौभाग्यशाली हूँ।
जी। जी।
अपने 20 साल के करियर में मुझे ये दसवां साल लगातार आप, आपके आप, मेरे अपने डिस्ट्रिक्ट डोडा में इस बार काम करने का मौका मिल रहा है।
जी। जी।
और 21 जून को हम डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स स्टेडियम डोडा में मिलने के लिए आ, जा रहे हैं।
जी। जी।
हम तो हमेशा आते हैं, तैयारी से आते हैं। आज भी आप जब इंटरव्यू के लिए आपने कहा तो हमने अपना सारा साजो सामान, क्योंकि तैयारी होनी चाहिए इंसान की।
जी। जी, जी।
तो मैं फिर से हर बार की तरह, बहुत साल हो गए, दस साल में आपने सिर्फ दस दिन किया है, दस दिन से बिल्कुल काम नहीं बनेगा।
जी। जी।
ये मैंने कहा था एक बात कि अगर हम बत, आप बच्चों को पैकेज्ड फूड देते हैं जिसपे एक डेट लिखी होती है बेस्ट बिफोर थ्री मंथ्स या सिक्स मंथ्स, नाइन या ज़्यादा से ज़्यादा बारह मंथ्स, उतने से काम नहीं चलेगा।
जी। जी।
ये बिल्कुल बंद कर दीजिए आप। कोई आप ये समझ लीजिए कि आपका बच्चा एक साल के लिए नहीं लाइफ उसको देनी है, उसको सारे जीवन के लिए।
जी।
और वो कब होगा, एक दिन का योग नहीं करना है।
जी।
आप आए, अगर आपको किसी गाइडेंस की ज़रूरत है तो आप कहें ना, हम यहीं पे तो हैं, आपको कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, कुछ पैसे खर्चने की ज़रूरत नहीं है।
जी।
हाँ, जो मिनिमम जो हमारा यहाँ पे रहता है, एक आपको मैट लेना है, एक कुछ एक ड्रेस लेनी है, तो वो तो एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से और मेरे अपने डिपार्टमेंट आयुष की तरफ से मैं आप सबसे अपील करूँगा, क्योंकि ये तो लीड कर ही रहे हैं।
जी।
डीसी साहब ने मुझे जाने नहीं दिया इस बार, जो हमारा मोदी जी का जो हो रहा है वहाँ पे पहली बार।
जी, जी। जी, मैंने सुना कि आपको वहाँ के लिए भी जो है इनविटेशन था।
हाँ हाँ हाँ, वहाँ पे इनविटेशन था, नॉमिनेट किया था डिपार्टमेंट की तरफ से भी।
जी। जी। जी।
लेकिन मेरी हमेशा इच्छा रहती है कि चलो अपने लोगों में ये तो जहाँ पे भी हम करें, हमने अल्टीमेटली योग करना है। दीवा उस दिन लीड करने वाली है।
जी।
आ, सब स्कूल्स के बच्चे, छोटे बड़े, बीमार ही नहीं, जो लोग हेल्दी हैं मैं उनके लिए ज़्यादा अपील करता हूँ हर बार।
जी।
बीमारी के कारण मैं तो वॉक करते हुए भी लोगों को देखता हूँ, लेकिन जो लोग बीमार नहीं हैं वो अपने घरों के बिस्तर त्याग दें। सुबह की धूप लेना कितनी ज़रूरी है, वो एक आवर अपने लिए ज़रूर निकालें, हर रोज़ निकालें।
जी।
इक्कीस दिन को, इक्कीस जून को विशेष बनाएं इस बार कम से कम।
जी।
Thank you so much.
मिलते हैं आपको अगली ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।
नमस्कार।